नमस्ते मेरा नाम राकेश है और मैं जर्मनी के फ्रैंकपर्ट इस शहर में हूँ आज छे दिन के बाद बाहर निकला हूँ और मेरे जैसे कई सारे लोग है जो आज काफी दिनों के बाद बाहर निकले हैं इसका मतलब ये नहीं है कि ये लोग डर पोख है लेकिन जब तक अप कि खुक्रणा भारत के परोबाशा भाषर अब बाहरत कहुता नहीं सकता जब मैं बहुत यंग हूं हमारी हां तेंपरेशर वोग जादा है तो ये सेम गल्थी जो है दो हपते पहले इटली ने कि थी इस्पेन ने कि थी और जर्मनी ने कि थी क्योंकि इनका काउंट अगर स्टेज वन जो हुआ था चार मार्श को यहां पे सिर्फ 500 से 600 केसिस थे स्टेज 2 जो था 14 तारिक तो यहां पे 14 तारिक को शायद 5000 केसिस थे और स्टेज 3 में आज यह पहुंच चुके है 19 तारिक केवल 4 दिन में यहां के केसिस जो है 15,000 के आसपस बढ़ चुके है तो जर पे रही है, घर से बाहर मत निकलिये, क्योंकि यार, हमारे देश में अगर यह फैल गया ना, तो बहुत जादा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि यह देश जो है, यह बहुत अडवांस्ट है, इनके पास इनका जितना पॉपलेशन है, उसके कंपारिजन में हॉस्पिटिल हमारे देश का पॉपलेशन है 1.3 बिलियन, हमारे यह अगर यह फैलना चालू हो गया, तो रोकना मुश्किल हो जाएगा, और यार, यह लोग जो है ना, यह इतने सोशल है नहीं, यह जादा मिलते गुलते है नहीं, फिर भी इनके इतने तेजी से फैल रहा है, उसके कंपा हमारे देश में, और अगर आप यह भी सोच रहूं कि यार, मैं तो यंग हूँ, और मुझे अगर मेरे में आ भी गया, तो मेरी इम्मिनिटी अच्छी है, और फिर होगा नहीं, लेकिन अगर आपके बौडी में है, आपको कुछ हो भी नहीं रहा है, छे साथ दिन तक आप उसको लेके चल रहे हो, लेकिन आप जब घर जाओगे, तो आपके घर में जो बुजूर्ग है, बच्चे है, उनको अगर अफेक्ट हो गया, तो यार कुछ भी हो सकता है, तो बाहर मत निकलिए, बहुत मतलब इससे अच्छा देजबक्ती दिखाने का आपको इससे आसान म सब्सक्राइब को पाता है, जो बाता है, बहुत तरह कीज़ को अपनी तरफ से जो कर रही है, लेकिन जब तक आप लोग घर में बैठोंगे, यह रुकेगा नी, और अगर फिर कर्फ्यू वाली सिच्वेशन आनी आ गई, जैसे इली में है, तो कर्फ्यू का मतलब आप जा जो अल्रेडी है उनको फिर वहां से उठा के फिर उनको हर जगा से शहर में डिपलॉई करो और फिर अपनी बॉर्डर खाली करो उसके अपने अलग डिसद्वांटेज है तो यार हमारे जो है अपना खयाल रखिए और सुरक्षित रही है और जो गलती हमने जो गलती इटली, स्पेन, फ्रांस, जर्मनी, इन देशोंने की वो प्लीज हमारे भारत में मत कीजिए अपना खयाल रखिए जाहिन